दोस्तों, आज की वीडियो में हम समझेंगे कि pfms में ऑपरेटर अप्रूवल कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले आपको गूगल में pfms सर्च मारना पड़ेगा, फिर इसके बाद जो लॉगिन दिखेगा उस पर आप क्लिक करेंगे। लॉगिन क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास सरफेस खुला आ जाएगा, इस पर यूज़र नेम और आपको पासवर्ड लिखना पड़ेगा। यहाँ पर यूज़र नेम क्या आएगा, आपके जो स्कूल की आईडी आपको मिली होगी और पासवर्ड जो मिला होगा वो आपको एंटर करना पड़ेगा। तो जैसे हम यहाँ पर एंटर कर लेते हैं, तो ये लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुला आ जाता है। उसके बाद आपको मास्टर्स दो दिखते हैं, नीचे वाले मास्टर्स में जाना है जो आपको माई डिटेल के नीचे दिखता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ऊपर देखिए ad hoc Bharat report coach home user name masters आ रहा है, फिर ई पेमेंट आ रहा है, health module, agency, reports, my details. My detail के नीचे जो मास्टर्स आ रहा है आपको उस पर क्लिक करना है। आप देखिए एक मास्टर ये है, एक मास्टर ये है, तो मास्टर नीचे वाला जो मास्टर है यानी कि इनके काउंट करा देता हूँ आपको, ये ये वाले मास्टर्स पे आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पर यूजर्स के बाद आपका आना है ऐड न्यू में। ठीक है, मैनेज हम करेंगे बाद में जब हमें रीसेट पासवर्ड करना होगा। यहाँ पर आप किसमें आएंगे, हम ऐड न्यू में, समझ गए। मास्टर्स के यूजर्स, यूजर्स के बाद ऐड न्यू, ये क्लिक करते ही आपके पास आएगा पहले टाइप ऑफ यूजर्स, इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे कि सिलेक्ट में क्या आएगा, डाटा अप्रूवल। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो यहाँ पर करा एजेंसी डाटा अप्रूवल लिखा रहा है सेकंड नंबर पे, उसे आप क्लिक कर लेंगे। ठीक है, ऑपरेटर के लिए ऑपरेटर क्लिक करेंगे, यहाँ अप्रूवल कर लिया, लेवल वन लिखाया। फर्स्ट नेम आप अपना लिख लेंगे, फर्स्ट नेम जैसे आपका कुछ भी है लिख लीजिए। जिनका लास्ट नेम नहीं है उसमें क्या लिख देंगे, वहाँ डॉट लिख दीजिएगा तो उससे भी चल जाएगा। ठीक है, कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि और तो कुछ खाली छोड़ नहीं सकते, खाली छोड़ेंगे तो वो कहेगा कि वहाँ पर आप भरिए। ठीक है, फिर आप अपनी ईमेल आईडी भर देंगे। ईमेल आईडी आपको जो बता रखी है वही भरिएगा ताकि प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, उस ईमेल आई इस ईमेल आईडी का मतलब ये है कि आप यहाँ पर जब सबमिट करेंगे तो आपका पासवर्ड उसमें आएगा, ईमेल आईडी में आ जाएगा। ठीक है, इसलिए ईमेल आईडी है यहाँ पर। फ़ोन नंबर आपके जो फ़ोन नंबर है तो भरिए, फ़ोन नंबर में अगर नहीं हो तो मोबाइल नंबर अपना भर दीजिए, मोबाइल नंबर में भी अपना मोबाइल नंबर भर दीजिए। लॉगिन आईडी यहाँ पर आपको बनानी है, जैसे कि आ, एक एग्जांपल ले लेते हैं, हल्द्वानी के ऊपर ले लेते हैं, तो Haldwani underscore O A P कर सकते हैं, ऐसे करके आईडी बना सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ हल्द्वानी, या तो जो माइनस वाला होता है माइनस लगा दीजिए, तो अंडरस्कोर जो उसके नीचे वाला होता है उसको लगा लीजिए, और यहाँ पर एपी लिख दीजिए, और उसके बाद आप इसको सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप इसको सबमिट कर देंगे, सबमिट करने के बाद क्या होगा, सीधा आपका जो ये आई जो क्रिएट हो गया, ठीक है, वहाँ क्रिएट हो जाएगा, और वो जो आपका पासवर्ड होगा वो कहाँ पर चले जाएगा, आपकी ईमेल आईडी में। ठीक है, फिर वो ईमेल आईडी में जो यूज़र आईडी तो आपकी ये हो गई हल्द्वानी अंडरस्कोर एपी जो आपने बनाई है। उसके बाद और पासवर्ड वो हो जाएगा कौन सा, जो वहाँ ईमेल आईडी में आया होगा। तो इसके बाद आपको ईमेल आईडी लॉगिन करनी है, ईमेल आईडी से आप पासवर्ड ले लेंगे, ठीक है। और फिर उसको फिर से वहीं पर कहीं पर जाएंगे, कहाँ पर, स्टार्टिंग में, ये लॉग आउट करके सीधा स्टार्टिंग में जाएंगे, वहाँ यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, उसे सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही एक इंटरफेस खुला आ जाएगा जिसमें आपको क्या करना पड़ेगा, नया पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा। उस पासवर्ड को चेंज करके आप क्या करोगे, अपना क्या करोगे, अपना जो, जो भी आपको एक्टिविटीज़ करनी है डाटा अप्रूवल में, आप वह कर लेंगे। तो ये था इजी। अगर आपको फिर भी कहीं प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं कोई ना कोई सॉल्यूशन आपके सामने ले आऊँगा। बाकी आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.